दिल्ली मेडिकल एसोसिएशन का कल चुनाव है। इस बार DMC के इलेक्शन की खास बात है युवाओं का चुनाव लड़ना। इसी सिलसिले में टीम यूडीएफ के सदस्य डॉक्टर संजीव चौधरी से हमने बातचीत की। नमस्कार, मैं हूं प्रथम मिश्रा, आप मेरे साथ देख रहे हैं Dilli Tak. प्रधानमंत्री मोदी का नारा है कि युवा जो हैं वो देश की ताकत हैं और देश जो है युवाओं के दम पे ही चलने वाला है। ऐसे में कल जो है DelhiMedicalCouncil के इलेक्शन होने हैं और इस बार जो एक अनोखी चीज़ है इस इलेक्शन में वो ये है, वो मैं खुद अभी पहले आपका परिचय करा दूं। हमारे साथ डॉक्टर संजीव चौधरी हैं जो खुद इस इलेक्शन में कंटेस्ट कर रहे हैं और वो अनोखी चीज़ के बारे में आप ही बताइए इस बार।
सबसे पहले तो मैं प्रथम भाई आपके दर्शकों को प्रणाम करता हूँ। दिल्ली के आपके माध्यम से, आपके चैनल के माध्यम से दिल्ली के सारे चिकित्सकों को बताना चाहता हूँ कि वो जानते हैं कि DelhiMedicalCouncil का चुनाव जो कल दिनांक 8 मार्च को होने जा रहा है, और ऐसा अब तक होता है जैसे उन्नीस सौ सत्तानवे से अपनी काउंसिल जो एक्ट बना है, DMC एक्ट बना है, तब से पुराने जैसे हमारे गुरु लोग हैं, जो गुरुजन हैं बड़े, वो सब लोग उसमें जाते रहे हैं काउंसिल में। बट इस बार पहला ऐसी बार हो रहा है कि युवा इसमें मतलब पहली बार पार्टिसिपेट कर रहे हैं, कि सारे रेजिडेंट डॉक्टर एसोसिएशन सारे यूथ डॉक्टर मिलके कर रहे हैं। और सबसे रोचक बात यह है कि सारे सबकी जीबीएम बुलाई गई थी, सारे बड़े अस्पतालों की, दिल्ली सरकार के, सेंट्रल गवर्नमेंट के, एमसीडी के सारे अस्पतालों की। तो उन्होंने कहा कि यूथ के इश्यूज इसीलिए ज़्यादा आ रहे थे कि असोल्ट का इश्यू हो गया हमारा, कि आज तक ऐसा देखने को मिल रहा है कि चिकित्सकों के आए दिन असोल्ट हो रहे हैं हर जगह कैजुअल्टी में। हमारे साथ जैसे दो दिन पहले संजय गांधी हॉस्पिटल में हमारे साथी के साथ, उससे पहले हेडगेवार, हम लोग हर जाते हैं दुखी हो। तो उन्होंने कहा कि हमारे अपने इश्यूज इतने ज़्यादा रेजिडेंट तो को हम लोगों को भी इलेक्शन में अपना पार्टिसिपेट करना चाहिए, ताकि हम भी अपने सीनियर और सारे लोगों के साथ मिलके एक पॉलिसी और एक उनकी बेहतरी के लिए काम कर सकें। जैसे मैं बताना चाहता हूँ प्रथम भाई कि DelhiMedicalCouncil में टोटल जो मेंबर होते हैं, जो आठ होते हैं इलेक्टेड मेंबर जो इलेक्शन के थ्रू जाते हैं, एक होता है जो दिल्ली मेडिकल एसोसिएशन से आते हैं, चार होता है जो दिल्ली सरकार नॉमिनेट करके भेजती है, और बाकी हर मेडिकल कॉलेज से अपना एक रिप्रेजेंटेटिव होता है। तो सारे अब बाकी जो सत्रह लोग हैं, तेरह मेडिकल कॉलेज प्लस एक डीएमए प्लस बारह चार दिल्ली सरकार। और इस बार ऐसा हो रहा है कि यूथ भी पार्टिसिपेट बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहा है और सारे लोग मिलके ये चुनाव लड़ रहे हैं। ये युवा पूरे दिल्ली के जो जितने युवा चिकित्सक और सीनियर लोगों का आशीर्वाद लेके, उनको साथ लेके इस चुनाव लड़ रहा, ताकि आठ हमारे युवा पूरी हमारी टीम उतरे और बाकी जो सत्रह लोग बाकी के आए, सब लोग एक मिक्सर होगा जो बेहतरी के लिए युवाओं को साथ लेके और फिर दिल्ली के स्वास्थ्य के लिए बेहतरी का लिए काम कर पाएगा।
युवा जो होता है हमेशा अलग तरीके से सोचता है, अलग नज़रिया होता है, कोई भी फील्ड हो, कुछ भी हो। तो एक एक हेल्थ की आपदा है अभी पूरे भा, पूरे भारत में corona virus को जकड़ा हुआ है, corona virus ने जकड़ा हुआ है पूरे भारत को। ऐसे में आप किस एजेंडे के साथ उतरेंगे, क्या आपका काम होगा, क्या आप करना चाहेंगे?
हाँ, जैसे आपने पूछा प्रथम भाई कि corona के लिए, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि ये थोड़ी हमारे लिए दुखद घटना कि ऐसी चीज़ें आपात परिस्थितियाँ पहले भी आती रही हैं जिनसे हम निपटते रहे हैं और या इनसे भी हम निपट लेंगे, है कि नहीं। और इसमें मैं चाहूँगा कि सारे जितने भी हमारे काउंसिल के हैं, जो मैं मेनली ये कहूँगा कि दिल्ली में जैसे अभी थोड़े हालात बनने स्टार्ट हुए हैं, तो जो जितने दिल्ली के चिकित्सक हैं उनसे मेरी अपील भी है, प्लस जो हमारे काउंसिल के जो मेंबर हैं जो नब्बे हज़ार, उनसे मेरी अपील है। और हम लोग चाहेंगे जैसे हम लोग आए कल को तो ऐसी चीज़ों में जो आपातकालीन परिस्थितियों में उसमें काउंसिल का भी पूरा भरपूर योगदान रहेगा कि इन चीज़ों को निपटने के लिए हम भी दिन रात काम करेंगे और लोगों के साथ जुड़ के जो लोगों के स्वास्थ्य के लिए बेहतरी के लिए होगा वो हर कदम उठाया जाएगा।
एक आखिरी सवाल मेरा आपसे corona से जुड़ा हुआ है कि सीरियसली इतना घबराने की या डरने की ज़रूरत है corona से?
नहीं, ऐसी कोई परिस्थिति मतलब घबराने की कोई ऐसी बात नहीं है। जो लोग आ रहे हैं उसके लिए दिल हर तरह से हर लेवल पे स्क्रीनिंग और हर सारी चीज़ें सारी हमारे पास, हम इस मामले में सक्षम हैं कि इन जैसी हर परिस्थिति से निपटने के लिए हमारे पास इतने इस देश के बेहतर चिकित्सक हैं, दिल्ली के इतने बेहतर चिकित्सक हैं, इस देश में सारे लोग स्वास्थ्य के लेके इतने जागरूक भी हैं कि इन जैसी चीज़ों से हम निपट लेंगे। कोई ऐसी कोई घबराने वाली कोई बात नहीं।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो हमारे साथ थे डॉक्टर संजीव चौधरी। इन्होंने बताया कि DMC का जो इलेक्शन है DelhiMedicalCouncil का, इस बार उसमें यूवा जोश भी देखने को मिलेगा। इलेक्शन कल है, क्या नतीजे आते हैं वो तो बाद में पता चलेगा, लेकिन यूवा जोश जो कि अनोखी बात है इस बार DMC के इलेक्शन की।